बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Introduction to computer lecture number 19। Previous lecture में हमने पढ़ा एप्लीकेशन ऑफ कंप्यूटर्स। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे networks. network एक computer network केबल्स, सैटेलाइट या टेलीफोन केबल्स के ज़रिए मालूमात और दीगर वसाइल को बांटने के लिए दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर्स का एक सेट होता है। टाइप्स ऑफ networks. Network के टाइप्स हैं LAN, local area network, WAN, wide area network, MAN, metropolitan area network. आइए अब इन टाइप्स को एक एक करके इनको समझते हैं। Local area network. Local area network एक ऐसा network है जो एक महदूद एरिया में computer और दूसरे डिवाइसेस को जोड़ता है। network पर मौजूद हर computer या डिवाइस एक नोड है। वायर्ड lan आमतौर पर पर ईथरनेट technology पर बेस्ड है। जैसा कि आप पिक्चर्स में देख रहे हैं कि बहुत से computer और डिवाइसेस एक ही लिमिटेड एरिया में कनेक्टेड हैं आपस में। इस टाइप के network को लोकल एरिया network कहा जाता है। Metropolitan area network. Metropolitan area network local area network के निस्बतन बड़ा network है और ये पूरे शहर या मेट्रोपॉलिटन में फैला हुआ होता है। मेट्रोपॉलिटन एरिया network शहर में मुख्तलिफ़ मुकामात पर मुकामात पर वाक़ दो या दो से ज़्यादा lan को एक साथ मुंसलिक करके पैदा किया जाता है। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, दो से ज़्यादा लैंस को यहाँ कनेक्ट किया गया है एक network बनाने के लिए, जिसको मेट्रोपॉलिटन एरिया network कहा जाता है। Wide area network. Wide area network एक computer network है जो एक बड़े एरिए जैसे शहर, मुल्क या बर आज़मों के एरिए को कवर करता है। वाइड एरिया network एक ऐसा कम्युनिकेशन चैनल इस्तेमाल करता है जिसमें मीडिया की बहुत सी किस्मों जैसे टेलीफोन लाइंस, केबल्स और हवा की लहरों को यकजा किया जाता है। इस पिक्चर में आप wan की एग्जांपल को इजीली देख सकते हैं।
Network topologies physical layout या जिस तरीके से network कनेक्शन बनाया जाता है, इसे network टोपोलॉजीज़ कहते हैं। network टोपोलॉजीज़ की टाइप्स हैं bus topology, ring topology, star topology. आइए इन टाइप्स को एक एक करके पढ़ते हैं। बस टोपोलॉजी। सभी कंप्यूटर्स या डिवाइसेस जो भी इस टोपोलॉजी में कनेक्ट होते हैं, वो एक ही केबल के ज़रिए कनेक्ट होते हैं, एक ही केबल पर मुश्तमिल होते हैं, जिसे बस कहा जाता है, और यह कनेक्टिविटी डिवाइसेस में मुदाखलत किए बगैर आपस में कनेक्ट होते हैं। इस टोपोलॉजी का डिसएडवांटेज ये है कि अगर एक computer भी बीच में से अगर ख़राब होता है या उसकी वायर डिसकनेक्ट होती है तो मैसेज उससे आगे वाले computer में सेंड नहीं हो पाता। रिंग टोपोलॉजी। रिंग टोपोलॉजी में हर computer या हर डिवाइस दो करीबी डिवाइस से अटैच्ड होता है। इसी वजह से पूरा network एक रिंग की शेप बनाता है, जिसमें रिंग network पर डाटा मुंतकिल करने का एक तरीका टोकन पासिंग होता है। स्टार टोपोलॉजी। स्टार टोपोलॉजी में हर एक computer या नोड एक सेंट्रल डिवाइस से कनेक्ट होता है और यही इस टोपोलॉजी का एडवांटेज है कि अगर एक computer या एक से ज़्यादा computer बीच में network में ख़राब भी हो जाएं तो उससे दूसरे तमाम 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 कंप्यूटर्स को कम्युनिकेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। इसी वजह से स्टार टोपोलॉजी को प्रेफर किया जाता है। I hope आपको network समझ में आया होगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।